किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़ और आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। किसान भाइयों, अब बहुत जल्द गेहूं की बुआई का सीजन शुरू होने वाला है, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गेहूं की बुआई किस प्रकार से करना चाहिए, मतलब कि गेहूं की बुआई के समय पर कौन-कौन से खादों का प्रयोग करना चाहिए, गेहूं की कौन-कौन सी उन्नत किस्में लगाना चाहिए और गेहूं की बुआई करते समय कौन-कौन सी सावधानियां रखना चाहिए। तो इसके लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास में जो घंटे का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे ही नए वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, सबसे पहले तो यह बात करते हैं कि गेहूं की बुआई कौन से समय पर करना चाहिए। तो अलग-अलग किस्मों की बुआई का समय भी अलग-अलग होता है। अगर आप अगेती वैरायटी को लगाते हैं तो उसकी बुआई 20 अक्टूबर से 10 नवंबर के बीच में कर देना चाहिए और 10 नवंबर से 25 नवंबर के बीच में आपको समय पर पकने वाली वैरायटी को लगाना चाहिए। तो चलिए अब बात करते हैं कि हमें गेहूं की कौन सी वैरायटी को लगाना चाहिए। तो आजकल मार्केट में कई प्रकार की वैरायटियां उपलब्ध हैं, जिनमें से कुछ वैरायटियों का अच्छा उत्पादन निकलता है तो कुछ वैरायटियों का उत्पादन कम निकलता है। तो आप अच्छी वैरायटी के रूप में dws 777 किस्म को भी लगा सकते हो, क्योंकि dws 777 भी गेहूं का अच्छा उत्पादन देने वाली एक बेस्ट वैरायटी है। अगर इस वैरायटी की विशेषताओं के बारे में बात करें तो इस वैरायटी के पौधे की ऊंचाई 90 से पचानवे सेंटीमीटर तक होती है और इस वैरायटी का पौधा गिरने के प्रति सहनशील होता है, मतलब कि तेज हवा और बारिश में भी पौधा नीचे गिरने की संभावना बहुत कम रहती है। इसके अलावा dws 777 variety में फुटाव ज़्यादा होता है, जिससे कल्ले ज़्यादा निकलते हैं और उत्पादन अधिक होता है, मतलब कि प्रभावी कल्ले और अधिक दाने वाली आकर्षक बालियाँ। किसान भाइयों, इस वैरायटी के दाने वजनदार और चमकदार होते हैं। इस वैरायटी के 1000 दानों का वजन 48 ग्राम होता है। यह वैरायटी भूरे और पीले रतुए रोग के प्रति ज़्यादा सहनशील है और इस वैरायटी की बुआई अगेती और पछेती दोनों प्रकार से कर सकते हो, मतलब कि ये वैरायटी अगेती और पछेती दोनों बुआई के लिए उपयुक्त है। और अगर इस वैरायटी के बीज दर के बारे में बात करते हैं तो समय से बुआई के लिए 40 किलोग्राम प्रति एकड़ बीज का प्रयोग करना चाहिए और पछेती बुआई के लिए 20% ज़्यादा बीज, मतलब कि।
48 किलोग्राम प्रति एकड़ बीज डालना चाहिए। और अगर आपको इस वैरायटी की ज़्यादा जानकारी चाहिए या फिर इस वैरायटी का बीज खरीदना है तो इसके लिए आप अपने नज़दीकी देहात केंद्र पर विजिट करें। और अपने नज़दीकी देहात केंद्र की जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें या फिर स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके भी अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हो। तो किसान भाइयों, यह तो बात हो गई वैरायटी की। चलिए अब बात करते हैं कि बुआई के समय पर कौन-कौन से खाद डालना चाहिए। तो बुआई के समय पर मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, सल्फर और जिंक युक्त खादों का प्रयोग करना चाहिए। तो इसके रूप में आप एक एकड़ में 50 किलोग्राम एनपीके बारह बत्तीस सोलह और 5 किलोग्राम जिंक सल्फेट खाद का प्रयोग कर सकते हो। लेकिन कई क्षेत्रों में एनपीके बारह बत्तीस सोलह नहीं मिल रहा है, तो एनपीके बारह बत्तीस सोलह की जगह पर आप एक एकड़ में 35 किलोग्राम डीएपी अट्ठारह छियालीस और 15 किलोग्राम एमओपी मतलब कि म्यूरिएट और पोटास खाद का प्रयोग भी कर सकते हो। तो किसान भाइयों, अगर आप गेहूं की बुआई समय पर कर देते हो और वीडियो में बताई गई वैरायटी को लगा देते हो और वीडियो में बताए गए खाद का प्रयोग कर लेते हो तो फिर आपको गेहूं का बहुत ही अच्छा उत्पादन मिलेगा। तो इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है? वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।